Hello everyone, आज हमारा day number 6 है, day 6 है, challenge number 6 है, I am a powerful creator. हम बहुत ही powerful creator है, हम हमारी जो life है, हमारी जो destiny है, हम उसे change करने की power रखते हैं. हम इतने powerful हैं, और हम उसे change किस तरीके से करेंगे? हम उसे change law of attraction के तरू करेंगे. law of attraction से हम हमारी जो destiny है, उसे change कर सकते हैं, क्यूंकि हम खुद एक powerful creator हैं. law of attraction सबसे powerful technique है, सबसे powerful law है हमारे universe में, जहां पर हम law of attraction की मदद से, हम को जो चाहिए, हमें जो चाहिए, हम वो achieve कर सकते हैं, और हमारा जो destiny है, हम उसे change कर सकते हैं. तो आपने बहुत सारे books या movies देखे होंगे law of attraction के उपर, जैसे की the secret, the secret movie आपने देखी होगी, या आपने उसकी book पढ़ी होगी, या ऐसे बहुत सारे books आपने पढ़े होंगे. उसमें law of attraction ये बोलता है, हम इनसान, हम इनसान जब एक चीज पे बार-बार focus करते हैं, बार-बार उसके बारे में सोचते हैं, जब हमारी vibration उस हिसाब तक हो जाती है, उस हद तक हो जाती है, तो हमें वो चीज मिल जाती है. हमारी vibration जैसे होती है, हम वही चीजे attract करते हैं, हमारे life में वही वैसे ही इनसान आते हैं, जैसे हम हैं, हमारे life में वही चीजे घटती हैं, जो हम सोचते हैं. हमारे vibration, हमारे thoughts, हमारे beliefs, ये सारे चीजे law of attraction में होते हैं, तो हमें ये जानने की बहुत ज्यादा जरूरत है, कि हमें कौन से चीज पर ध्यान देना है, और कौन से चीज को हमारे तरफ attract करनी हैं. ठीक है, तो law of attraction ये बोलते हैं, law of attraction ये बोलता है, कि हम हमारा जो thought है, जितना हम उसके बारे में सोचेंगे, उतना हम चीजे जो है, उसे attract कर सकते हैं. ठीक है, तो हमारा दिमाग जो है, वो एक radio transmitter जैसा है, वो एक radio transmitter जैसा है, जो कि पूरा दिन, पूरा 24 घंटे, पूरा दिन, पूरे हफते, पूरे साल, 365 days, 24 by 7, हमारे दिमाग में कुछ ना कुछ चलते रहता है, कोई thoughts होते रहते हैं, हमारा belief system उस हिसाब से चलता है, हमारा vibration उस हिसाब से चलता है, तो आज की जो practice है, वो आज आपको एक नया create कैसे करना है, पावरफुल create कैसा करना है, वो चीजे में बताऊंगी, वो challenge है ये आज आपका, क्योंकि हमारा दिमाग जो हम सोचते हैं, जो हम believe करते हैं, वही चीजे हमें मिलती है, law of attraction यही बोलता है, त तो आज आप एक ऐसा चीज manifest करो, आज एक ऐसा चीज powerful creator है आप, तो आप एक ऐसा चीज मांगो, जो आपको चाहिए, जो आपको दिल से खुशी मिलती है, आखे बंद करो, आज के दिन, आप try करो, meditate करने का, meditation के बाद अपका mind जो है, वो काफी शान्त हो जाता है, उसके बा butterfly हो सकता है, एक chocolate हो सकता है, आपका dream car हो सकता है, आप कहीं गुमने जाना चाहते हो, वो जगह हो सकती है, कोई भी चीज आप वो चीज के बारे में सोचो, जो वो चीज सोचो जिसमें आपको खुशी मिल रही है, आपको मज़ा आ रहा है, और हर एक काम जो मैं बताती हूँ वो excitement के साथ करो, fun के साथ करो, खुशी के साथ करो, तो ये वाली जो practice है, आपको, आप कोई भी चीज manifest कर सकते हैं, आपको किस तरीके से करना है, जो चीज आपको चाहिए, आपको अगर chocolate चाहिए, तो chocolate के बारे में सोचो, butterfly देखना है, तो butterfly किस तरीके से दिखना चाहते आप, वो सोचो, आपके dream car है, तो dream car के बारे में सोचो, वो कैसा दिखता है, वो कौन सी car है, उसकी staring कैसी है, वो सारे चीज सोचो, ये चीज आँखे बंद करके सोचो और अपने आपको happy feel कराओ, और जब ये चीज आप सोचोगे, जितना आप सोचोगे, उतना आप वो ची आपको वो चीजे लाइक में देंगी, ठीक है, तो ये है आज का practice, जो आज की ये challenge है, जो भी मैंने आपको बताया है, वो बहुत ही खुबसूरत तरीके से करना, मजे लेकर करना, और enjoyment के साथ करना, और अपने experience जो है, वो ज़रूर कमेंट सेशन में share करना, मैं हरे का भी दूँगी, तो आज के लिए सर्फ और सर्फ इतना ही, मुझसे और बने रहने के लिए, आप मेरे channel को subscribe कर सकते हैं, आप Instagram पे मुझे follow कर सकते हैं, Telegram पे भी एक मेरा channel है, जहां पर में हर रोज motivational images, codes भेजती रहती हूँ, ताकि आप हमेशा motivated रहे, thank you so much, और experiences ज़रूर share क Thank you so much.